स्वागत आप सुभी का मेरे चैनल सीविल इंजिनिंग चैप्टर वाइज में आज की वीडियो में हम कॉंक्रीट फ्लोर का रेट एनलिस करेंगे इसमें हमारी क्या-क्या क्वांटिटी लगेगी और कितना हमारा पैसे लगेगा उसको हम डिसकस करेंगे एक्जाम्पल के द् होता है यह जाहिर सी बात है इसमें हम RCC का भी यूज़ करते हैं और PCC का भी यूज़ करते हैं दोनों का केस हम अलग-अलग लेते हैं सरीया भी यूज़ होता है इसमें और सरीया नहीं भी होता है बट जो हम इसमें करेंगे उसमें हम PCC का यूज़ करेंगे ठीक है सिंपल छोटे गरों में जो हमारा construction होता है floor का वो हमारा only PCC का होता है ठीक है जहाँ पर strength की जरूरत ज्यादा होती है तो वहाँ पर हम RCC का use करते हैं ठीक है तो इसमें एक छोटा सा difference है बाकी सारा हमारा procedure सेम होगा आएए देखते हैं वो क्या है अगर आप मेरे channel civil engineering chapter wise पे नए है तो please मेरे channel का आप subscribe कीजिए साथ साथ bell icon का आप जुरूर प्रेस कीजिए ताकि मेरे आने वाली सबी वीडियो के notification आपको मिल सके और आप उसका benefit ले सके यह देखिए flooring जब हम करते हैं तो concrete को prepared जो हमारा ground है उस पे अच्छे से spread करते हैं और उसको compact करके अच्छे से finishing देते हैं जैसा कि यहाँ पे आप देख सकते हैं यह हमारा floor नहीं है यह हमारा चोटा सा road का एक portion है ठीक है जिस पे हम concrete डाल रहे हैं इसको हम बाद में स्क्रीड वाइब्रेटर से अच्छे से compact करेंगे बाद में इसको finish कर देंगे तो यह जो हमारा prepared surface है मिट्टी का और broken stone का तो यह थोड़ा हमारा uneven होता है uneven का मतलब होता है उबड़ खाबड थोड़ा सा यह उबड़ खाबड होता है ज्यादा नहीं तो इसकी वज़े से एक चोटा सा difference आएगा हमारी calculation में वह क्या होगा हम आगे देखेंगे यह देखिए यह हमारा घर के अंदर एक फ्लोर का कास्टिंग चल रहा है और यहां पर भी आप देख सकते हैं जो prepared हमारा surface है जिस पर हम concrete की layer को spread करेंगे वह हमारा अच्छे से लेवल में नहीं है देख सकते हैं अच्छे से लेवल में नहीं है थोड़ा थोड़ा यह uneven है ज्यादा नहीं है बड़ थोड़ा सा है ठीक है तो इसकी वज़े से हमारा कुछ quantity में difference आता है तो वह क्या होता है वह हम numerical मे अच्छे से चेक करेंगे ठीक है यह देखिए फर्स्ट आपको जो पता है step हमारा क्या होता है quantity पता करनी है जहांपे हमें concrete करनी है ठीक है हम example लेते हैं 10 cubic meter का जैसे अभी तक हम लेते हुए आये हैं हमें क्या करना है quantity और volume पता करनी है जो हमें PCC floor work करना है उसके ratio हमें given है 1 2 4 1 है हमारा cement 2 है हमारा fine aggregate और 4 है हमारा coarse aggregate ठीक है इसके बारे में हम पहले डिसकस कर चुके हैं यानि कि अगर simple बासा हम बोले तो 1 kg हमारा cement होगा 2 kg हमारा fine aggregate या sand होगा और 4 kg उसमें हम course aggregate रोडी गिट्टी उसमें डालेंगे ठीक है उन सब को जब हम mix करते हैं तो हमारा PCC ready होता है तो यह होता है हमारा wet volume ठीक है आपको या तो dimension given होंगे कि कितने area में और कितने thickness का आपको floor cast करना है या फिर आपको direct volume भी given हो सकती है हम जोनों case लेके चल रहे हैं ठीक है अगर dimension given है तो 5 into 2 into 1 तो इनको जब multiply करेंगे तो आता है हमारा 10 cubic meter तो जो हमने लिया है already अब इसमें समसे important जो हमारी बात क्या आती है जब हम floor की बात करते हैं PCC या RCC में तो उसमें एक ही छोटा सा difference होगा यह adding 10% extra for unevenness of base concrete ठीक है समझ में आया जो हमारा base है concrete के नीचे जिसपे हम concrete को spread करेंगे वो थोड़ा हमारा उबड़ खाबड़ होता है थोड़ा सा uneven होता है तो इसकी वज़े से हम quantity का 10% बढ़ा देते हैं ठीक है simple है जैसे 10 cubic meter हमारी quantity थी तो हमने 10% इसका increase कर दिया इसमें ठीक है तो आया हमारा 11 cubic meter अब हमारे पास total quantity है वो 11 cubic meter है बस यह इसमें difference था कि जब भी हम flooring की casting करेंगे या RCC है या PCC तो उसमें uneven हमारा surface होता है उसके उपर हम concrete को डालते हैं तो 10% हम extra लेके चलते हैं ताकि 10% जो हमारा होगा वो उस uneven surface है उसमें fill up हो जाएगा और हमारी exact quantity होगी वो उपर हमारी रहेगी ठीक है अब next step जो आप जानते ह है 50 to 55% total quantity का हमें increase करना है किसलिए क्योंकि हमें dry volume उसका पता करना है हम usually 52% उसका लेते हैं 52% हमने increase किया 11 cubic meter का ठीक है 11 cubic meter का 52% जब हमने increase किया तो यह आया हमारा 16.72 cubic meter अब हमें पता लागया dry volume हमारा है 16.72 cubic meter ठीक है अब आटा है third step third step यह आपको पता ही है यह आपको याद रखना है एक cubic meter जो हमारा cement होता है उसमें 30 bags होते हैं हम जब exam में इसको solve करें क्योंकि exam में 30 हम जब quantity लेते हैं तो calculation थोड़ा easy हो जाता है ठीक है आप जल्दी से calculator में इसको use कर सकते हैं और आपकी जो result होगा वो भी fraction में नहीं होगा और जब site की बात करें तो हमारी site पे हम actual quantity लेके आती हैं क्योंकि extra अगर हम लेते हैं तो हमारा खर्चा बढ़ जाता है ठीक है तो खर्चा में कम से कम रखना होता है तो इसलिए हम actual quantity हमारी यह होती है 28.8 bags यह हम लेंगे site पे जब हम काम करेंगे ठीक है अब हमारे पास है dry volume ठीक है हमने cement का volume पता करना है cement का volume पता करने के लिए dry volume जो हमने calculate किया divide by sum of proportion जितने भी हमारे sum था sorry जितने भी हमारे proportion गिवन था एक दो चार हमें गिवन था जो भी आपको गिवन हो exam में या site पे जिस भी grade का concrete हो उसका आपको इसमें यूज करना है एक तीन चे एक डेड़ तीन ठीक है जो भी आपको proportion गिवन हो उसका आपको इसमें यूज करना है ठीक है हमारे पास एक दो चार का ratio गिवन है तो उसका sum होता हमारा 7 तो 16.72 को जब हमने 7 से divide किया तो हमारा 2.38 cubic meter हमारा volume आया cement का इतना cubic meter हमें cement use होंगे तो आपको पता ही है एक cubic meter हमारा 30 bags होते हैं तो 30 से अब multiply करेंगे तो 71.4 bags हमारे आते हैं हमने approximate इसको 72 bags ले लिया ठीक है 72 bags हमारे cement के इसमें use होंगे अब आता है fine aggregate और send ये 2 times है cement के volume का तो 2 into 2.38 तो हमारी जो value आई वो ये आई 4.76 cubic meter ठीक है अब आते है course aggregate ये हमारा 4 times है cement के volume का अब इसको 4 से multiply करने पर हमारा volume आया ये 9.52 cubic meter ठीक है cement हमारे पास है sand हमारे पास है और course aggregate हमारे पास है ठीक है अब सारी चीज हमारे पास आ चुकी है अब final जो आपको पता है हमें rate analysis की एक tabular form में इसको display करके लिखना है simple चीजे सबसे पहले material ये table आप अच्छे से बना के अपने copy pen से अच्छे से बना के रखना ठीक है क्योंकि हर बार आपको यही बनानी होगी और exam में भी आपको यही बना के दिखाना होगा site पर जबाब होते हैं तो ये सारी चीजे आप computer पर काम करते एक्सल सीट में काम करते या कोई software भी हो सकता है तो उसमें इसको लिखने की table को draw करने की जरूरत नहीं होती बट exam में इसको draw करना ही main काम है ठीक है 72 bags आपके इसमें लगे आपने लिख दिया इसमें sand आपका यह लगा और course aggregate इतना इन सब को लिखने के बाद आपको इनका price लिखना है rate जो market rate है आपका आप अंदाजे से भी इसको लिख सकते हैं ठीक है तो 300 पर बैग 300 रुपे का एक बैग है तो हमने price लिख दिया इसका यह है 250 पर क्यूबिक मेटर जो हमारा sand है उसका rate हमने लिख देए 250 पर क्यूबिक मेटर एक क्यूबिक मेटर का हमारा 500 रुपे rate है 300 रुपे rate है हमारा roadi का जो की per cubic मेटर का rate है ठीक है जब इनको multiply करते हैं एक दूसरे से तो हमारा result आता है यह सिमेंट का इतना खर्चा, sand का यह खर्चा और course aggregate का इतना खर्चा ठीक है तीनों चीज़े का हमारा खर्चा यह आ गया अब labor जो उसमें काम करने वाले हमारे labor होते हैं उसमें head mission या half number half number का मतलब होता है आदा दिन का काम क्या उसने ठीक है एक दिन का उसका जो wedge है जो उसकी difference नहीं होगा ठीक है कुछ भी मान सकते हैं बट ऐसा नहों कि आप उसको 2,000 रुपे दे रहे हैं head mission को 5,000 रुपे दे रहे हैं तो ऐसा एक reasonable आपको price उसमें रखना है 100 रुपे भी आप नहीं दे सकते क्योंकि इतने में कोई भी काम नहीं करता है एक genuine सा आपको rate उसमें रख नंबर जो काम करेगा वहां पर 500 रुपे उसकी जाड़ी है ठीक है फिर है मजदूर चार नंबर उसकी 300 रुपे पर डे की वेज बोई और कूली यह 6 नंबर हमने लिए हैं यह 250 यह है पर डे का rate इनका फिर है विस्ती विस्ती मतलब जो क्यूरिंग करने के लिए तराई करन के लिए हम बंदा रखते हैं तो वह एक नंबर हमने रखा है और वह है 100 रुपे पर डे के रेट पे लंप सम संद्रिश पिटी वर्क्स जो भी हमारे चोटे मोटे काम होते हैं वहापे टूल्स और प्लांट्स वहापे लगाई जाते हैं कॉंक्रीट को मिक्स करने के लिए करने के लिए वाइब्रेटर वगएरा तो उसके लिए लंप सम हमने 200 रुपे एड़ कर दिया है इन सब को हमने लिख दिया मल्टिप्लाई करने के बाद हमारा यह रिजल्ट आता गया अब हम टोटल कर देंगे इन सब का टोटल ओफ मैटीरियल एंड लेवर जो आपको पता है टोटल करने पे हमारा आया यह रिजल्ट ठीक है अब आपको याद रखने वाली बात है हाफ परसेंट आदा परसेंट हम लेते हैं पानी का चार तो हापे जो हम पानी का यूज करते हैं कॉंक्रीट मिक्सिंग में क्यूरिंग में ठीक है उन सबी के लिए हम हाफ परसेंट ओफ टोटल इसमें एड करते हैं तो हाफ परसेंट हमारा यह आया और टैन परसेंट हम ल 4.6 रुपीज, ओके, तो यह आया हमारा टोटल खर्चा, इसको हमने जब एड किया, तो ग्रेंड टोटल हमारा आया यह, यह हमारा टोटल खर्चा, जो हम कॉंक्रीट फ्लोर बनाने में यूज करेंगे, ठीक है, आपको पास अब एस्टिमेट है, आप अपने घर का एरिया, मेजर कीजिए, उसकी फ्लोर थिकनेस आप कुछ भी अजूम कीजिए, 50 mm, 100 mm, उसमें कॉंक्रीट आप डालने का एक अजंप्सन लेके और एक चोटा सा यह रेट एनलिस तैयार करके देखिए, आपको अच्छा लागेगा, आपके काफी सारे डाउट इसमें क्लियर होंगे अगर कोई डाउट फिर भी नहीं क्लियर होता है, तो मुझसे आप कमेंट करके पूछ सकते हैं, रेट पर क्यूबिक मेटर, यह था हमारा दस क्यूबिक मेटर जब हम काम करते हैं, तो एक क्यूबिक मेटर का अगर हम रेट लें, तो वो दस से डिवाइड करने पर यह आता बट्ढ़ opposition से एक क्यूबिक मेटर